बहुत तकलीफ है और नी हो रहा काम बहुत दिनों से लगे हो नहीं हो रहा हरा मुंग ले जाओ मुंग के दाने तो रहते हैं घर में केवल 31 मुंग के दाने लेकर जाईए 31 चावल के दाने लेकर जाईए और 31 ही बेलपत्र लेकर जाईए जिस दिन सोंबार की अश्टमी हो शंकर जी के मंदिर में जाओ तीन चीज़ लेकर जाओ मुंग के दाने चावल बेलपत चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर लग दो चोखट पर कहीं पर भी एकांत में उसको रख दिया जाए मुंग के जो दाने लेकर गए हो 31 वो नंदी के पा पत्र लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुंदरी वाली जो जगा है आपको पहले बताया है कथा में अशुक सुंदरी जी का इस्थान ये शिवलिंग ये जलाधारी जहां से पानी बहता है उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है जो शंकर भगवान की छोटी लड़की अशुक सुंदरी का इस्थान है शिवजी के तेरा बच्चे हैं तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुंदरी यहीं पर विराजमान होती है जहां से पानी नीचे गिरता है पर तेक शिवलिंग के सामने एक मोटी सी लाइन होगी उस मोटी सी जो लाइन है अशुक सुंदरी वहाँ पर जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो अपनी कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगाकर उस पर समर्पित करते जाओ उसकी डंडी जहां से पानी बहता है उस ओर होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो एक सुंबर की अश्टमी पर करकर देखना दूसरी सुंबर की अश्टमी होगा पाबा से निवेदन को करो क्यों भटा करें भोला सब दुख कातो शीव शंकर जपू तेरी माला भोले बाबा जपू तेरी माला भोला सब दुख कातो हाँ ओ भोला सब दुख कातो हाँ आप उससे निवेदन करेंगे प्राप्त होगा शीव तत्म में जो सुक है वो सुक कहीं नहीं है एक मात्र श्यू मंदर में जाडू लगा रही है अहिल्या भाई साधाने नसा भाव है केवल एक जाडू है जाडू है झाल